जाने माने फाशन डिजाइनर और बिग बॉस का हिस्सा रहे चुके रोहित वर्मा ने अपनी जंदगी को लेकर बड़ा खुलासा किया है। फाशन डिजाइनर रोहित वर्मा ने ऐसे शौकिंग खुलासे किये हैं जिने सुनका राब भी हरान रह जाएंगे। रोहित ने बताया कि जब वो आच साल की थे तब उनके रियल अंकल ने उनका बलातकार किया। इसके साथी उन्होंने ये भी बताया कि एक फेमिस आक्टर के साथ वो रिष्टे में भी रह चुके है। रोहित वर्मा अपने स्टाइल और इसके साथ ये अपने बेबाक बयानों की वज़ा से मीडिया में चाही ही रहते हैं लेकिन इस बार रोहित वर्मा ने जो खुलासा किया है वो अपने आप में काफी हैरान करने वाला है बिग बॉस के एक्स कंटेस्टेंट और मशूर फाशन डेजाइनर रोहित वर्मा ने अपनी जिंदगी के डरावने और कड़वे सच को दुनिया के सामने रिवील किया है रोहित ने बताया कि जब वो आच साल के थी तब उनके अंकल ने उनका यौन शोशन किया रोहित ने बताया कि वो एक बहुत अच्छी फामली से तालुक रखते हैं उनकी फामली मेंबर्स आज भी पुराने रिती रिवाजो को फॉलो करते हैं रोहित ने बच्पन के डरावने इंसिडेंट का खुलासा करते हुए बताया कि उनके अंकल ने उन्हें साड़ी पहने पर मजबूर किया और उनकी बाड़ी पर हाट वेक्स भी डाली थी रोहित वर्मा ने कहा कि ये सच है कि मैं काफी अच्छी फैमली से बिलॉंग करता हूँ लेकिन मेरे रियल अंकल ने जो मेरे साथ किया वो किसी भी बच्चे के साथ ना हो उन्होंने बताया कि रियाल अंकल ने बच्पन में मेरा यौन शोशन किया आठ साल के उमर में मेरे अंकल ने मेरा रेप किया था रोईत ने बताया वो मुझे साड़ी पहना कर मेरे उपर हॉट वैक्स डालते थे और फिर मेरे साथ डरावने अक्ट्व करते थे ये सब मेरे अंकल ने मेरे साथ लगातार तीन चार साल तक किया मैंने डर की वज़ा से कभी अपने पेरेंट्स के साथ ये बाते शेयर नहीं की लेकिन अब मशूर डिजाइलन ने बहुत बड़ा खुलासा किया है अपने को लेकर और ये भी बताया है कि किस तरीके से आठ साल के उमर में उनके साथ ज्याती की गई रोहित ने अपने उन पलों को भी याद किया जब मुंबई में एक प्रोसिक्यूट के तोर पर काम किया उन्होंने वोस टाइम पर साड़ी पहनते थे रोहित ने इंडस्टी में कास्टिंग काउच के काले सच के बारे में बताया उन्होंने ये भी कहा कि एक आक्टर के साथ उनका रिष्टा भी था लेकिन जब आक्टर को काम मिलने लगा तो वो चला गया रोहित ने बताया कि जब वोस आक्टर को उनके लिए फिलिंग्स के बारे में पूस्ते हैं तो वो कहता है कि रोहित को बैट पर अच्छा टाइम दिया है रोहित के कुलासे वाकई किसी को भी परिशान कर सकते हैं लेकिन उनकी हिम्मत की सरहाना करनी होगी कि उन्होंने अपने बारे में कितना कुछ रिवील किया है रोहित वर्मा आज इंडस्टी के जाने माने मश्यूर डिजाइनर है इसके साथ ही वो हमीशा अपने बेबाग बयानों के बज़ा से सुर्कियों में बने रहते हैं लेकिन अजबार उनोंने जिस शौकिंग खुलासे किये हैं उसके बाद हर कोई काफी हरान है रोहित वर्मा ने जिस तरीके से अपनी बातों को दुनिया के सामने रखा वो वाकिए काबिले तारीफ है क्योंकि इंडस्टी में रहने के दोरान लोग कभी भी ऐसे खुलासे नहीं करते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि अगर वो ऐसा कुछ भी रिवील करेंगे तो इससे उनके प्रोफेशन पर उनकी चवी पर काफी असर बढ़ सकता है लेकिन इसके बावजूद रोहित वर्मा ने जो खुलासा किया है वो अपने आप में काफी हिरान करने वाला है रोहित वर्मा ने जो शौकी खुलासा किया है उस पर क्या राय है आपकी जल्दी से हमारे कॉमेंट सेक्शन में आकर बताएं अगर आपने अभी तक फिल्मे बीच को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए अगर आप हमारा ये विजियों फेस्बुक पेश पर देख रहे हैं तो उससे भी लाइक कीजिए बॉलिवुट टीवी से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रही फिल्मे बीच कर दो से एंगर ये झारा ये जिए हैं तो ये नहीं को सब्सक्राइब भी बादEश प्राइब बीच्च को फिल्मेजिए ये जोड़ी में बीचे से बिल्मे दोओे